भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हिमाचल फर्स्ट में। मैं हूं प्रिंस मेहरा। पंचायती राज चुनावों का पहला दौर आज समाप्त हो चुका है। इसी कड़ी में आज हमारे साथ मौजूद हैं बारी खैरा बोर्ड से जिला परिषद पद के उम्मीदवार बलबीर सिंह डढवाल जी। बलबीर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हिमाचल फर्स्ट में।
नमस्कार जी, हिमाचल फर्स्ट के दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद जो आप हमें लाइव देख रहे हैं। तो मैं आप सभी दर्शकों से अनुरोध करता हूं कि हमारी बातचीत को जो भी जवाब करेंगे हम उनका सही सही जवाब देंगे।
सर, पहला सवाल रहेगा कि आप खैरा बारी बोर्ड से जिला परिषद का चुनाव लड़ रहे हैं, आपको राजनीति के बारे में क्या अनुभव है, हमारे दर्शकों को बताएं।
हाँ, इसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ कि इसमें राजनीतिक अनुभव होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जिला परिषद की इस पंचायती राज में सबसे बड़ी सीट है। तो अगर वहाँ पर अनुभवी उम्मीदवार जाएगा तो थो इसमें काम की कमी होगी। मैं तो मैं आपको बता देता हूँ कि हमारा अनुभव ये है कि मैंने 2000 से लेकर 2010 तक मैं लगातार प्रधान रहा और फिर 2011 से 15 तक लेडी सीट रही और 15 से 20 तक आज मैं फिर प्रेजेंट में प्रधान हूँ। तो मेरा 15 वर्षों का अनुभव है इस राजनीति में और मैंने उसमें अनेक सामाजिक और न्यायिक कार्य किए हैं, जिससे लोगों का बार बार मुझे प्यार मिलता है और वो मुझे आने में मजबूर करते हैं कि आप इसमें रहें। हमारा एक बहुत बड़ा अभियान चला था, संपूर्ण स्वच्छता अभियान, उसके तहत पूरे देश में भी चला था, हिमाचल में चला था। तो जब यहाँ पर पहली बार चला था तो मैंने वहाँ से तय दिल से यहाँ पर काम किया था, तो उसका इनाम भी मिला था, क्योंकि हमारी पंचायत जैंत 2008-9 में संपूर्ण स्वच्छता अभियान में जिला में पहले नंबर पर आई थी। उसके तहत हमें माननीय धूमल के हाथों से हमें तीन लाख का प्राइज़ फतेहपुर में मिला था और इसका सराहनीय कार्य के लिए मुझे इंडिविजुअल प्राइज़ भी उनके द्वारा दिया गया था कि आपने इसमें अच्छा काम किया था। तो मैंने इसमें जो I R D P Antyodaya के जो होते हैं उसमें मैंने एक पारदर्शिता बनाई हुई थी। हमारी पंचायत में कोई ऐसा ये नहीं लगा और पंद्रह सालों के आप देखते हैं कि पंद्रह वर्ष बहुत होते हैं और आज तक पंद्रह वर्ष तक मैंने अपनी छवि में कोई भी दाग लगने नहीं दिया है। पूरा ईमानदारी से काम किया है और लोगों ने तभी बार बार ये करते हैं कि आप आगे बढ़ो, आगे बढ़ो। इस बार तो क्योंकि पंद्रह वर्ष जो ये मैंने किया है तो लोगों ने इस बार मेरा इतना बड़ा चुनाव है, आधे एमएलए का चुनाव होता है, लेकिन लोग मुझे बार बार मजबूर कर रहे कि आप लड़ो लड़ो लड़ो। तो इसीलिए मैं लोगों से आग्रह पर दोबारा आया हूँ और जो यूथ वर्क है वो चाहता है कि मैं आगे आऊँ। आपका ईमानदारी, मिलनसार और मेहनती हैं तो आ, ऐसे ऐसे लोगों को आना ज़रूरी है। तो यही सोच है कि मैं आगे युवा आदमी बढ़ें और उनके लिए कुछ काम करूँ। तो उन्होंने मुझे ज़्यादा प्रेरित किया तो मैं फिर ये इतना बड़ा कदम उठाया है कि यहाँ पर आऊँ।
सर, अगला सवाल रहेगा कि बारी खैरा बोर्ड को लेकर आपकी क्या प्राथमिकता रहेंगी?
हाँ, हमारा जो एक विज़न है, सबसे पहले मैं युवाओं को ये देखना चाहता हूँ कि हर पंचायत में एक ओपन जिम बने और उसमें सभी यंग, क्योंकि हमारा जो युवा वर्ग है वो ऐसे जैसे पंजाब में बिगड़ चुका है, नशे की तरफ जा रहा है। अगर ओपन जिम में होगा तो यहाँ पर वो अपना एक जो सुबह शाम का टाइम इधर पर निकालेंगे, जो अपना खाली टाइम है ओपन जिम में देंगे तो सेहत के लिए भी अच्छा रहेगा, दिमाग के लिए भी अच्छा रहेगा। तो पहली प्राथमिकता ये रहेगी कि हर पंचायत में ओपन जिम का करें और बुजुर्गों के लिए भी एक रखा है कि हर एक पंचायत में एक योजना भी चली हुई है कि मिले वहाँ पर उनको बुज़ुर्गों को पार्क टाइप टहलने के लिए बेंच हों, लाइटें हों, तो जहाँ जहाँ भी अंधे अंधेरा रहेगा, जहाँ जहाँ गलियों में रहेगा, वहाँ पर स्ट्रीट लाइटों लगाने का भी मेरा प्राथमिकता रहेगी। क्योंकि जिला परिषद का थोड़ा बजट भी ज़्यादा होता है। अभी तो अगर लोगों का प्यार और स्नेह मिला, अगर वहाँ पर पहुँचे तो आपको अचंभा होगा कि यूथ, बुज़ुर्ग और सभी के लिए ऐसे ऐसे काम लाऊंगा कि लोग देख कर हैरान हो जाएंगे।
सर, अगला सवाल रहेगा कि आज पहले चरण का जो चुनाव है वो समाप्त हो चुका है मतदान, तो आपको क्या लगता है कि कितना समर्थन आपको जनता का मिला होगा?
सर, ऐसा है जहाँ जहाँ मैं गया हूँ ऐसा लगता है कि मुझे भारी समर्थन मिल रहा है और मुझ पर मैं सबसे ज़्यादा मैं भगवान पर ज़्यादा विश्वास करता हूँ। मेरा डेली भी है, कभी मुझे फ़ोन भी करते होंगे कोई, मेरा एक निमित्त है कि मैं एक घंटा सुबह शाम भगवान को ज़रूर याद करता हूँ। आज चुनाव का चुनाव का समय है, फिर भी मेरा ये रूटीन ख़त्म नहीं होता। मैं भगवान पे बहुत आस्था रखता हूँ और वो मुझ पर मेहरबान भी रहते हैं और वो ही मुझे अच्छी गाड़ी की कैसे चलना है, कैसे चलना, वो उधर से ज़रूर ऐसा मैं महसूस करता हूँ अपने आप को। तो इसलिए मैं आज देख रहा था, अनुभव कर रहा था, जैसे बारी बारी में है वहाँ पर बहुत अच्छा रहेगा। मुंडी में मेरा मैं आज तक ये अनुभव कर रहा हूँ कि बहुत ही अच्छा रहेगा। मुंडी जो है पंचायत में मेरे लिए मैं इतना अनुमान लगा रहा हूँ कि अगर वो बक्सड़ी लग खुलती है तो मैं पहले नंबर पर उधर रहूँगा। और जो अपना बाय का पट है वहाँ पर मैं अपना जन्मस्थली भी वैसे समझता हूँ, क्योंकि हमारी वहीं है सब कुछ बिजनेस। वैसे तो मैं जैन में हूँ, लेकिन बाय का पट ये तीन चार पंचायतें जो हैं ये लगभग मेरे फेवर में जा रही हैं, हंड्रेड परसेंट जा रही हैं।
सर, चलते चलते आखिरी सवाल रहेगा, आप मतदान से पहले मतदाताओं से क्या अपील करना चाहते हैं?
हाँ, मैं मतदाताओं से ये अपील करना चाहता हूँ कि आप भारी मतों से वोट डालें, घर से बाहर निकलें, अपने मत का उपयोग करें, चाहे किसी को भी दें, और ये ज़रूर देख लें कि क्या वो काम करने वाला है, उसको अनुभव है, ईमानदार है, मिलनसार है, क्या वो आपकी बात को आगे रख पाएगा कि नहीं रख पाएगा, या अपने काम धंधों में फिर से व्यस्त हो जाएगा। जो ऐसा आदमी आपको कि इसका आगे क्या है, अगर इसका कोई अपना काम चलाया हो तो आपको दे पाएगा उसके निकाल कर टाइम या नहीं दे पाएगा। ये आदमी को और मतदाताओं को ज़रूर ध्यान में रखना चाहिए कि कौन सा आदमी कितना टाइम इसके लिए निकाल सकता है और इसके क्या क्या काम है या क्या करता है, या पूरे समाज सेवा में जुड़ा है कि अपने इसलिए रखा है कि उसके लिए जुड़ा हुआ है। तो इसलिए मैं लोगों से ये भी अपील करता हूँ कि मेरा चुनाव निशान गैस का सिलेंडर है और इसको पूरा भरिए, पूरा भरिए, और मैं आपका पूरा पूरा पूरे दिन रात काम करूँगा, दिन लग दिन से, दिल से और गहराइयों से। आपका धन्यवाद।
तो ये थे जिला परिषद पद के उम्मीदवार बलबीर सिंह डढवाल जी, जिन्होंने अपनी प्राथमिकताएं भी बताई हैं और अपना अगला विजन भी बताया है। इसी तरह की तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहें आप हिमाचल फर्स्ट के साथ। जय हिंद।